ड्रीम एनालिसिस सर्विसेज भी मैंने शुरू कर दी है। क्या फीस स्ट्रक्चर है, किस तरह से होगा आपके ड्रीम का एनालिसिस, जानने के लिए स्क्रीन पर दिखाए नंबर पर मैसेज करें और पता करें फीस स्ट्रक्चर। नमस्कार, मास्टर नंबर 11, कैसे आप अपनी लाइफ को बैलेंस कर सकते हैं? अगर आपका ड्राइवर नंबर 11 है, कंडक्टर नंबर 11 है, यानी मूलांक और भाग्यांक 11 है, तो ये एक मास्टर नंबर कहलाता है। आप जानते ही हैं मास्टर नंबर 112233, यानी कि 11, 22 एंड 33 नंबर है। नमस्कार, आज हम बात करेंगे मास्टर नंबर 11 के बारे में। ये एक बहुत ही पावरफुल नंबर होता है, लेकिन इसको संभालना बहुत आसान नहीं है। जिंदगी में अक्सर एक्सट्रीम इमोशंस के साथ आप 11 नंबर वालों को डील करना पड़ता है। मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और सोल्यूशन शेयर करूँगी जो कि आपकी किसी न किसी प्रकार से मदद जरूर करेंगे। अगर आपका मूलांक और भाग्यांक 11 है तो, 11 है तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ नया स्पार्क मिल सकता है। पहली बात तो यह है कि आप एक ही इंसान होते हुए भी दो इंसान हैं, यानी कि 11, एक और एक 11, दो इंसान होते हैं। जी हाँ, कभी आप सबको इंस्पायर कर देते हैं तो कभी आप एकदम से ड्रेन हो जाते हैं। जैसे एक पेंडुलम के एक्सट्रीम्स के बीच में होता रहता है ना, पेंडुलम हिलता रहता है ना, बस वैसे ही आपका भी बिहेवियर होता है बहुत बार। यानी कि having master number 11 feels like dealing with two people inside you. अपने ही अंदर कोई दो इंसान एक्सट्रीम लेवल पर या तो एक्सट्रीम कैरिज्मा दिखाते हैं या फिर एक्सट्रीम एक्सर्शन दिखाते हैं। दूसरा पॉइंट, पूरी जिंदगी सीखना और सीखना। जी अगर 11 नंबर आपकी जिंदगी में बहुत है, आगे पीछे है, हाउस नंबर है, व्हाटएवर, तो आपकी जिंदगी में बहुत बार, हर बार सीखना और सीखना ही है, because you are an old soul here to learn and teach. जी हाँ, जब तक आप सीखेंगे नहीं तो सिखाएँगे कैसे? आप बताइएगा 11 नंबर आपका है क्या, ड्राइवर या कंडक्टर नंबर? तीसरी बात, आप अपने दिल की सुनते हैं। समटाइम दिल की नहीं सुन पाते हैं तो बहुत सारी समस्याएँ आपकी होने लग जाती हैं। आप अपनी गट फीलिंग को अगर फॉलो करते हैं, गट फीलिंग को फॉलो करते हैं कि यस पेट में गुड़गुड़ हो रही है समथिंग, तो सक्सेस आपके पास जरूर आती है। सक्सेस जब आ रही होती है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज मिल रही होती है, उस समय में आपने अपनी गट फीलिंग नहीं सुनी तो सब बेकार। और बचपन सबसे ज्यादा तकलीफदेह होता है जिनका भी 11 नंबर होता है। आपका बचपन बहुत ही मुश्किलों भरा होता है। समटाइम ये लगता है कि नहीं ठीक तो है, माँ बाप हैं, घर है, पैसा है, लेकिन एक इमोशनल हॉलोनेस, एक इनसिक्योरिटी और इस तरह की कई सारी बातें जो कि बचपन में एक बच्चे को ज़रूरी होती है हील करने के लिए या अपनी बातों को शेयर करने के लिए, तो एक एम्प्टीनेस रहती है, इमोशनल फुलफिलमेंट नहीं हो पाती है। तो ऐसे में क्या करें? चाइल्डहुड ट्रॉमाज आपके होते हैं, हील करना शुरू कर दीजिए। तरीके बहुत सारे हैं। रिलेशनशिप में भी प्रॉब्लम आती है। जी हाँ, 11 नंबर जिनका रहता है, आपको रिश्ते मिक्स्ड बैग के जैसे हो जाते हैं। कभी आप सेंटिमेंटल होते हैं और कभी आप बिल्कुल ही कोल्ड हो जाते हैं। ये बहुत ही कंफ्यूजन बड़ा कंफ्यूजन भरा आपका जो ये नंबर है वो आपके जीवन में दिखाई देता है। एक तरफ आपको लगता है मुझे मॉन्क बन जाना है, दूसरी तरफ आप इमोशनली कहीं ना कहीं अटैच हो जाते हैं, नहीं चाहिए तो यही चाहिए, यानी कि relationships are confusing for you, swinging between detachment and deep emotion. मतलब कई बार लगता है छोड़ो यार नहीं है कोई नहीं है, और दूसरी पर लगता है ये है ना बहुत कुछ है। तो अच्छा क्रिटिसिज्म, जी हाँ 11 नंबर है तो आपको क्रिटिसिज्म बर्दाश्त करना पड़ता है और बर्दाश्त करना सीखना भी होगा। क्यों? क्योंकि क्रिटिसिज्म आपके लिए बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है आपकी लाइफ में बचपन से लेके अभी तक। कुछ नया करेंगे तो भी, आराम करेंगे तो भी, कुछ किसी की हेल्प करेंगे तो भी, और नहीं करेंगे तो भी आपको अपने अंदर एक स्ट्रॉन्ग विल पावर बनाए रखना होता है और इस चीज़ के लिए तैयार रहना होता है कि हाँ आ बैल मुझे मार वाली बात, ठीक है। कई बार आप इस तरह की भी बातें कर देते हैं, ओवर इमोशनल होके ओवर गिवर हो जाते कि इसकी भी मदद करो उसकी भी मदद करो, मदद नहीं मांगी गई है तो भी आप मदद करने के लिए दौड़ पड़ते हैं, होता है कि नहीं? इस तरह की बातें 11 नंबर वालों में देखने को मिलती हैं। एनर्जी को बैलेंस करना आप लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है। समटाइम आप कहते हैं हाँ अब तो मैं आगे से रोज़ 5 बजे उठूंगा या उठूंगी, नेक्स्ट डे एट ओ क्लॉक हो जाता है, उसके नेक्स्ट डे वन ओ क्लॉक हो जाता है, तो आप बेसिकली बैलेंस नहीं बना पाते हैं। रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी और ब्रीदिंग एक्सरसाइज इसमें आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। रेगुलर होने की कोशिश करें, हो नहीं पाता है ठीक है, लेकिन करने की कोशिश करें। Balance your energy with physical conditioning and breathing exercise. Inhale hold and exhale, inhale hold and exhale, ये ज़रूरी है। मेडिटेशन में जीवन आपका जाना चाहिए 11 नंबर वालों का, अधिकतर जाता भी है। पेंडुलम को एक्सट्रीम माना जाता है ना, तो एक्सट्रीमली हिलाओ तो जीवन में आपका इसी तरह का चल रहा होता है। मॉडरेशन आपकी होती रहती है या मॉडरेशन आपकी लानी होती है। कई बार नींद पूरी नहीं हो रही होती है तो कभी, अ, किसी तरह का कोई बैलेंस नहीं हो रहा होता है, कभी आवाज़ से कोई, कोई प्रॉब्लम हो रही होती है तो कभी बहुत शोर में भी आप मज़े में होते हैं, है कि नहीं? 11 नंबर वालों का इस तरह का दिखाई देता है। स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस क्या है? मतलब स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में 11 नंबर वाले बहुत जाते हैं और उन्हें कई बार पता भी नहीं होता। स्टार्टिंग के लेवल पर जब बहुत सारी लेयर्स होती है, स्कूल कॉलेजेस वगैरह में होता है तो पता नहीं चलता, लेकिन फिर भी आप अपने आप में अकेले में रहना बहुत पसंद करते हैं। भक्ति वगैरह में भी आपका बहुत ध्यान रहता है। सरेंडरिंग की स्टेज होती है कि छोड़ो जो भी होगा देखा जाएगा, यानी कि devotion and surrender to a higher power can bring peace and focus into your life. ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि थोड़ा बहुत मेडिटेशन कर लिया जाए और खुद को समझना होगा 11 नंबर वालों को, क्योंकि उनके अपने ही इमोशंस कई बार उनको ले डूबते हैं और अपने ही इमोशन, इमोशंस कई बार उनको आगे ले जाते हैं। लेकिन उन्हें अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करना चाहिए किसे? अपने ही इमोशंस को। जी हाँ, प्यार का एहसास किसको नहीं होता है? आप दूसरों के लिए बहुत ज़्यादा प्यार लुटाते हैं, लेकिन सेल्फ लव जिसे कहते हैं वो सेल्फिशनेस नहीं है। So use your emotion to your advancement.
और self love, self love during moment and emotional heights. जब इमोशनली कहीं ड्रेन हो रहे होते हैं तो भी सेल्फ लव की ज़रूरत होती है। और इलेवेंथ पॉइंट क्या बताऊंगी, वो यही बताऊंगी इलेवन नंबर वालों को कि रिलैक्स्ड एंड फील ग्रेटिट्यूड। जितना ज़्यादा ग्रेटिट्यूड जर्नल लिखेंगे आप या ग्रेटिट्यूड घर मन में फील करेंगे और जितना ज़्यादा एक विजन बोर्ड बनाएंगे उतना आपके लिए बहुत बहुत खूबसूरत रहेगा। क्यों? क्योंकि इलेवन नंबर वाले टू मच इंट्यूटिव होते हैं, उनके जैसा और कोई नहीं रहता है। अगर आप ग्रेटिट्यूड को पे करते हैं, ग्रेटिट्यूड को मतलब ईश्वर का धन्यवाद हर समय करते हैं कि मेरी सांसें आ रही हैं, घर परिवार अच्छा है, चाहे जैसा भी है, चाहे जैसा भी है, मिला तो है, ये वाली बात। तो मास्टर नंबर इलेवन का मतलब यह है कि बहुत ही यूनिक और पावरफुल एनर्जी के साथ आपको जीना होता है। इस नंबर के लोग अक्सर दो एक्सट्रीम के बीच में झूल रहे होते हैं, कभी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो जाते हैं, इंस्पायरिंग हो जाते हैं और कभी बिल्कुल ही थके हुए महसूस करते हैं, कंफ्यूज्ड महसूस करते हैं, चिड़चिड़े महसूस करते हैं। ये ऐसा होता है जैसे कि आपके अंदर दो इंसान हो और दो अलग-अलग डायरेक्शन में भाग रहे हो, both are running into another direction, different direction. तो ऐसी लाइफ को बैलेंस करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस के जरिए या स्पिरिचुअल टेक्निक्स जो भी होती हैं, उन जो भी आपको कंफर्टेबल लगती है या इस समय में अट्रैक्ट करती है, वो स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करते रहना चाहिए, क्योंकि आप एक ओल्ड सोल हैं तो यहाँ पर कुछ ना कुछ सीखने के लिए आए हैं। सीखने के साथ साथ स्ट्रगल तो रहेगा ही, स्ट्रगल होगा तो ही सीखेंगे, ठोकर खाएंगे तो ही सीखेंगे, धोखे खाएंगे तो ही सीखेंगे, गुमराह होंगे तो ही सीखेंगे, ठीक है। जब आप सीखेंगे और फिर ऐसे लोगों को जिनसे बिट्रायल मिला उनको माफ करना सीखेंगे, फॉरगिवनेस सीखेंगे, तो ही वही बातें आप लोगों को सिखा सकते हैं। और इसी तरह की हीलिंग आपको आगे बढ़ने और दूसरों को आगे बढ़ाने में साफ एक मददगार होती है। और किसी के भी साथ, चाहे वो नार्सिसिस्ट हो, चाहे वो जो भी हो, जो भी आप लेबल लगा लीजिए, कैसा भी व्यक्ति हो, उसके साथ आप आराम से डील कर सकते हैं। कभी आप इमोशनली अटैच हो जाएं या कभी आप बिल्कुल ही ड्रेन या डिटैच फील करें तो भी बैलेंस बनाना ज़रूरी है कि इतना इमोशनली डिटैच मैं क्यों फील कर रहा या कर रही हूँ घर वालों के साथ, क्या ये इतना ज़रूरी है? बेसिकली बैलेंस बनाने का मतलब ही यही है कि हेल्दी बाउंड्री क्रिएट करना, अपने आप को कंट्रोल में रखना ही होगा आपको अगर आपका इलेवन नंबर है तो। ये सब कुछ सीखना होगा क्योंकि आप इससे जल्दी किसी भी चीज़ को जल्दी ही पर्सनली ले लेते हैं, वो पर्सनली लेना जो है वो धीरे-धीरे छूटेगा कि अच्छा इसने मुझे ऐसा कह दिया, मुझे ऐसा क्यों कह दिया, मैं तो ऐसा नहीं हूँ। इतना ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। समटाइम कई लोग कैजुअली भी बोल देते हैं, मन में नहीं होता लेकिन कैजुअली बोल देते हैं, अरे मैंने, मेरा तो कोई ऐसा कहने का मतलब ही नहीं था। सच में किसी का कुछ कहने का मतलब नहीं होता। हमारे जो इलेवन नंबर वालों के सोचने की शक्ति कुछ ज़्यादा होती है, सोचते रहते हैं, सोचते ही रहते हैं और कुछ ज़्यादा ही सोचते हैं। तो उनका दिमाग जो चौबीस घंटे चलता रहता है, नींद में भी, ठीक नींद से उठने के बाद भी, चाहे किसी पर्सन के लिए, चाहे स्पिरिचुअलिटी के लिए, चाहे क्रिएटिविटी के लिए, आप कुछ और काम कर रहे हैं, आप कह रहे हैं अब ये करती हूँ, अब ये नया करती हूँ, पर प्लानिंग बहुत सारी होती है लेकिन इनर पीस मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है और किसी चीज़ को एक्शन में लाना बड़ा मुश्किल हो जाता है <laughs> होता है। और साथ ही साथ अपने आप अपने इमोशंस को बैलेंस करना थोड़ा मुश्किल इसलिए हो जाता है क्योंकि ना आप जब आप क्रिएटिव होते हैं तब आपको लगता है कि चलो यही करते रहो, यही करते रहो, लेकिन जब आप इमोशनल होते हैं तो उसी में डूबते चले जाते हैं। या समटाइम रोमांटिक सॉन्ग सुनेंगे या फिर बिल्कुल ही दर्द भरे गाने सुनेंगे। तो विजन बोर्ड बनाना आपके लिए ज़रूरी है और विजन बोर्ड या तो दीवार पर होना चाहिए पर किसी और की नज़र ना पड़े, या फिर आपके मोबाइल पर होना चाहिए। मोबाइल पे कैसे? ऑनलाइन भी तो बनाते हैं, कैनवा से बनाते हैं, किसी और चीज़ से बनाते हैं। पिक्चर कलेक्ट करके कोलाज बना के आप पेपर में बना के रख लीजिए, डायरी में रख लीजिए। लेकिन आप मास्टर नंबर इलेवन हैं तो आपके लिए बिल्कुल ज़रूरी है एक तो मेडिटेशन करना, दूसरा विजन बोर्ड बनाना, ताकि आपका जो फोकस है ना बना रहे, नहीं तो आप इमोशनल स्ट्रेंथ में नहीं आ पाते हैं। इमोशनल स्ट्रेंथ को डेवलप करने के लिए आपको ये सभी तरह की एक्सरसाइजेस करनी होती है। जो आपको पसंद आता है वो ज़रूर करें और वीडियो पसंद आ रहा है तो ज़रूर से ज़रूर देखें और आपके घर परिवार में इलेवन नंबर वाले लोग हैं तो उन्हें ज़रूर शेयर करें, क्योंकि उनके भी इसी तरह की हालत होगी कि बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाना और कई बार बिल्कुल ही टूट जाना, हताश हो जाना और दूसरे के आगे भी ऐसा रोने धोने वाला सीन, और कई बार तो यस और कई बार नहीं, मतलब एट द एक घंटे के अंदर ही आप ये सोचिए, एक घंटे के अंदर कोई आपको कहेगा कि यस ये तो मैं तो ये कर लूँगा, ये कर लूँगी, है ना, और अगले ही पल वो कहेंगे कि नहीं यार मेरे बस की नहीं है, मेरा थोड़ी ना हो सकता है सिलेक्शन ये वो। तो बैलेंस बनाना इनके इमोशंस में मुश्किल हो जाता है। तो कैसे लगा आज का टॉपिक मास्टर नंबर इलेवन के बारे में? और भी कुछ नई बातें बहुत सारी शेयर करने का मन करता है, लेकिन <laughs> टॉपिक कुछ नया ही हो जाता है, कई लोग नहीं देखना पसंद करते हैं। So thank you so much, धन्यवाद।